Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम लॉन फ्रॉक जो डिज़ाइनर जो हम मार्केट से लेकर आते हैं, नेक का पीस में बना होता है, तो उसको हम किस तरीके से कटिंग करें और stitching करें, उस इस चीज़ को हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए, ये है हमारा लॉन फ्रॉक का फ्रंट पार्ट और ये है बैक पार्ट। तो इस तरीके से इसमें डिज़ाइन हो रखा है और ये पूरा फैब्रिक है, कम तीन मीटर के करीब ये फैब्रिक है। तो ये देख सकते हैं आप, ये फ्रंट में आएगा, ये जो डिज़ाइन है बॉर्डर का इस तरीके से दिया हुआ है। तो ये टोटल फैब्रिक इतना है। और अब हमें इसमें पहले फ्रंट वाले पार्ट का निशान लगाना शुरू करना और उसके अकॉर्डिंग फिर हम बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो देखिए बैक वाला है और ये फ्रंट वाला है। तो फ्रंट वाले पार्ट में जो नेक डिज़ाइन इसमें बना हुआ है पहले से ही, तो उसमें सबसे पहले हमें इसमें इसको हाफ कर लेना होगा ताकि हम इसको बीच में से बिल्कुल फोल्ड कर सकें और जो डिज़ाइन है शोल्डर के पास का और बीच का इधर उधर ना हो। तो देखिए बीच में जो दिया हुआ है नेक के लिए, तो टोटल चौड़ाई दी हुई है नाइन इंच, तो मैंने इसका हाफ पे निशान लगा दिया है फोर पॉइंट फाइव पे। और देखिए मैं इस तरीके से इस पर स्केल रख ले रही हूँ ताकि ये बिल्कुल इधर उधर ना हो। और इस तरीके से मैंने इसको फोल्ड कर दिया और स्केल मैंने साइड में कर दिया है। देख सकते हैं आप, यहाँ से कढ़ाई का जो डिज़ाइन है दोनों एक साथ बिल्कुल बैठना चाहिए, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। फिर शोल्डर पे एक जगह कढ़ाई आगे पीछे हो जाएगा, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखते हुए बिल्कुल बराबर से अच्छे से निशान लगा लेना है। और अब हम इस पर निशान लगाना शुरू करेंगे। तो शोल्डर मैं यहाँ पे सेवन इंच ले रही हूँ। शोल्डर मेरे मेज़रमेंट में सेवन इंच था, तो यहाँ से देखिए मैंने इस तरीके से सेवन इंच पे निशान लगा दिया है और एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे इस तरीके से। और अब आर्मोल का निशान लगाएंगे, तो आर्मोल जो है मेरे मेज़रमेंट में सात इंच है, तो सात इंच में मैं इस तरीके से निशान लगा देती हूँ। ये हो गया। और अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे, तो तो चेस्ट का जितना ही मेज़रमेंट हो आपका, उसका टोटल में एक से दो इंच लूजिंग ऐड करें और उसके बाद चौथाई लें। तो यहाँ पे देखिए मेरा चौथाई आया है साढ़े आठ इंच चौथाई करने पर, और यहाँ पे सेवन में मैंने निशान लगा दिया है ताकि हम एक बॉक्स रेडी कर सकें। देखिए इस तरीके से। तो जिस तरीके से हम सूट में निशान लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से निशान लगाना है। ये देख सकते हैं आप, चौथाई करने पे चेस्ट का मेज़रमेंट एट एंड हाफ आया था। और यहाँ से अब मैं इसको राउंड कर दूंगी और फ्रंट पार्ट जो आर्मोल का होता है वो हल्का सा डीप होता है अंदर की साइड, तो देखिए इसे भी मैं हल्का सा राउंड कर दे रही हूँ अंदर की साइड। यहाँ पे चौक थोड़ा लाइट चल रहा है, मैं अभी चौक इसको चेंज कर दूँगी। तो ये देखिए यहाँ से हम टोटल लेंथ इसकी लेने वाले हैं पंद्रह इंच। तैयार हमारे पास चौदह इंच आ जाएगा क्योंकि आधा इंच ऊपर से सिलाई में जाएगा और आधा इंच नीचे से सिलाई में जाएगा। तो मैंने पंद्रह इंच पे निशान लगा दिया है। और अब हमें वेस्ट का निशान लगाना है, यानी कि कमर का। तो कमर हमारा यहाँ पे था टोटल अट्ठाईस इंच लूजिंग ऐड करते हुए, तो उसका चौथाई आ गया सात इंच, सात चार से भाग कर कर। तो देखिए हो गया, ये हमने सात पे निशान लगा दिया है और डेढ़ डेढ़ इंच हम लूजिंग ले रहे हैं। ये देखिए मार्जिन जो सिलाई के लिए लेते हैं हम।
तो इस तरीके से निशान लगा दिया है फिटेड को फिटेड लाइन से और मार्जिन वाले को मार्जिन वाले लाइन से। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे और शोल्डर वाले पार्ट में हाफ़ इंच डाउन होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमने हाफ़ इंच डाउन करते हुए निशान लगा दिया है। तो अब मैं फटाफट से इसकी कटिंग कर लेती हूँ। और अब हम बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे और इसमें जो नेक का डिज़ाइन था उसको हम बाद में बनाएँगे, वो आप आगे की वीडियो में देख लेंगे। तो देखिए ये हमारा बैक वाला पार्ट है, तो इसको भी अब हमें हाफ करना है, तो ये भी नौ इंच आ रहा है, सेम एज इट इज़ पहले की तरह जैसे फ्रंट में आया था। तो इसका भी हाफ फोर पॉइंट फाइव पे देखिए मैंने निशान लगा दिया है और इस तरीके से यहाँ पर बीच में हम रखते हुए इसको फोल्ड कर लेंगे। बिल्कुल उसी लाइन पे हमें फोल्ड करना है ताकि जो इसका जो एम्ब्रॉयडरी हुआ हुआ है वो आगे पीछे ना हो, ऊपर नीचे ना हो। तो फैब्रिक ये अच्छे से सेट हो गया है और अब हमें क्या करना है, जो फ्रंट वाला पार्ट था हमारा उसको लेना है और इसके ऊपर अच्छे से इसको ट्रेस कर देना है। देखिए इस तरीके से रखते हुए यहाँ से हमें रखना है, जहाँ से एम्ब्रॉयडरी आ रहा है उसके थोड़े से हमें ऊपर से रखना है। देखिए एम्ब्रॉयडरी है, यहाँ से मैं इसके थोड़े से ऊपर से रख रही हूँ और इसको अच्छे से मैं सेट कर लेती हूँ। और इसके किनारे किनारे हमें चलाते हुए आर्मोल वाला पार्ट छोड़ते हुए बस हमें पूरे में निशान लगा लेना है। ये देखिए, तो इस तरीके से इसको हम पूरे में ट्रेस कर लेंगे। यहाँ पे जो आर्मोल वाला पार्ट है, क्योंकि हमने बैक का निशान लगाया है तो उसे थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए निशान लगाया है, क्योंकि फ्रंट वाला पार्ट थोड़ा सा डीप हमने काटा था तो बैक वाला पार्ट डीप नहीं होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए। तो अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ क्या डिफरेंस है आर्मोल के पास में, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए इस तरीके से कट कर लेते हैं। एंड गाइज अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे, नॉलेजेबल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। देखिए मैंने इसको कट कर लिया है और यहाँ से आप देख सकते हैं क्या फ़र्क है। ये जो बैक आर्मोल है और ये देखिए फ्रंट आर्मोल है, ये देख सकते हैं आप, फ्रंट आर्मोल थोड़ा सा डीप है और बैक को हमने नॉर्मल रखते हुए कट करा है। और यहाँ से ये देखिए कमर जो हमने लिया था सात इंच लिया था, डेढ़ इंच हमने मार्जिन लिया था stitching के लिए। तो ये हमारे पास बचा हुआ फैब्रिक है, ये देखिए।
ये है हमारे पास पूरा बचा हुआ फैब्रिक और ये है नीचे जो फ्रंट में जो एम्ब्रॉयडरी आएगी वो वाला पार्ट है। तो अब हमें देखना होगा टोटल फ्रॉक की लेंथ कितनी चाहिए। तो टोटल फ्रॉक की लेंथ मुझे सैंतीस इंच चाहिए और देखिए ऊपर वाला पार्ट हमने चौदह इंच लिया है। तो सैंतीस में से चौदह माइनस करेंगे तो नीचे वाला पार्ट अब हमें तेईस इंच तैयार चाहिए। तो देखिए यहाँ से जो, यहाँ से अब हम लेंथ देखेंगे कितना है कढ़ाई वाले पार्ट से जहाँ से एम्ब्रॉयडरी हो रखी है। और नीचे वाला पार्ट जहाँ से एम्ब्रॉयडरी नहीं हुआ है बॉर्डर में जो फोल्ड करने के लिए वो डेढ़ इंच है और ऊपर से आधा इंच सिलाई में जाएगा, नीचे से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा है, ऊपर से आधा इंच सिलाई में जाएगा। तो दो इंच हो गया, तेईस में दो इंच हमने जोड़ा तो टोटल पच्चीस इंच हो गया। तो देखिए मैंने पच्चीस इंच पे निशान लगा दिया है, ये देख सकते हैं आप यहाँ से इस तरीके से पच्चीस इंच में निशान लगाते हुए इसको हम फोल्ड कर लेंगे पूरे में। नीचे से फोल्डिंग के लिए देख सकते हैं आप ये फैब्रिक है, कढ़ाई के नीचे डेढ़ इंच का था, इसीलिए हमने डेढ़ इंच लिया और ऊपर से आधा इंच सिलाई में जाएगा। देखिए टोटल पच्चीस इंच हमने ले लिया है तैयार और इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर लिया है, ट्वेंटी फाइव इंच पे फोल्ड किया हुआ है। और चौड़ाई जो इसकी है, जो घेर है, वो हमने पूरा ले लिया है, उसमें हमने कम नहीं करा है। और लंबाई आपने देख ही लिया है, पच्चीस इंच हमने लिया जितना हमें चाहिए था। और आप अपने अकॉर्डिंग भी इस तरीके से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। टॉप पार्ट आप माइनस कर दें, नीचे का आपका आ जाएगा, आप अपना टोटल लेंथ में से माइनस करके निकाल सकते हैं। तो ये हो गया हमारा नीचे वाला पार्ट और दो फ्रंट और बैक दोनों ही हो गया, हमने कटिंग कर लिया इसको। और अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी होगी। देखिए ये हमारे पास फैब्रिक बच गया तो इसमें अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो देखिए मैंने इसको दो फोल्ड कर लिया है, दोनों ही स्लीव्स हम एक साथ कट करके निकालेंगे। और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन खींच लूँगी। और अब हम इसकी टोटल लेंथ लेंगे कि टोटल हमें लेंथ चाहिए कितनी। तो टोटल लेंथ मैं यहाँ पर 21 इंच ले रही हूँ। तो 21 इंच हमें चाहिए यहाँ पर मार्जिन ऐड करते हुए फोल्ड करने के लिए। तो देखिए हमने 21 इंच पे निशान लगा दिया है और अब यहाँ से आर्मोल के लिए हम 7 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से, और यहाँ से 3 इंच पे। और अब हम इसको इस तरीके से इस लाइन को मिला लेंगे। और अब हमने जो लाइन खींची है इसको देख लेंगे कितना है ये। तो ये एट इंच था, इसका आधा हमने फोर पे निशान लगा दिया है और आधा इंच बाहर की साइड करते हैं और आधा इंच अंदर की साइड करते हुए इस तरीके से हम इसको शेप दे लेंगे। और अब मैं यहाँ से स्लीव्स के बॉटम का निशान लगाऊंगी। तो स्लीव्स का बॉटम यहाँ से हम सिक्स इंच ले रहे हैं मार्जिन ऐड करते हुए। तो ये देखिए इस तरीके से इसको हमने मिला लिया है। तो ये हमारा स्लीव जो है रेडी हो चुका है, इसको कटिंग कर लेती हूँ मैं।
तो ये स्लीव्स की हमने कटिंग कर ली है। ये देखिए इस तरीके से हम इसमें इलास्टिक डाल के डिज़ाइन बनाएँगे, इसीलिए हमने स्लीव्स को इतना लंबा लिया हुआ है। और अब मैं स्लीव्स को देखिए इस तरीके से अलग अलग करके एक दूसरे के ऊपर रख दे रही हूँ। और ऐसे रख लेने के बाद हम ऊपर से एक फैब्रिक उठाएँगे इस तरीके से और बीच के दोनों को हम पकड़ के हाफ़ इंच एटलीस्ट कम से कम आधा इंच, हाफ़ इंच अंदर की साइड करते हुए देखिए ऐसे कट कर देंगे। तो ये हमारे फ्रंट वाले पार्ट में जाएगा, ये जो हमने डीप कटिंग करा हुआ है। तो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक इतना बचा हुआ है तो इसमें हम नेक का डिज़ाइन वगैरह सारी चीज़ें बनाएँगे। तो देखिए हमारा जो कटिंग तो रेडी हो चुका है और अब हमें इसमें जो नेक डिज़ाइन है उसको हमें बनाना है। तो हमें जितना नेक का शेप चाहिए हम उसके अकॉर्डिंग रखेंगे। इसमें तो जो नेक शेप बना हुआ है काफ़ी डीप है तो मैं उतना नहीं रखूँगी। तो इसको पहले हम एकदम बराबर करके रख ले रहे हैं। और देखिए यहाँ से मैं निशान लगा रही हूँ, तीन इंच मुझे चाहिए, मैंने तीन इंच पर निशान लगा दिया इस तरीके से। और यहाँ से इसी के शेप के अकॉर्डिंग हम रखेंगे। यहाँ से मैं इसकी डीपनेस साढ़े छः इंच रख रही हूँ। और देखिए ऐसे ही इसको हल्का सा शेप देते हुए मैंने ये डिज़ाइन बना लिया है। और इस निशान को मैं थोड़ा सा डार्क कर दूँगी ताकि जो हमने फैब्रिक पे बुकरम पेस्ट करा है उस पर भी ये डिज़ाइन आ सके। तो देखिए इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है और बिल्कुल ऐसे किनारे पे रखते हुए इसको हम इस तरीके से इस पर निशान बना लेंगे। देखिए बन गया कितना आसानी से। और इसको मैं और डार्क कर लेती हूँ बुकरम पे जो बनाया हमने। और इसको भी हम फोल्ड करके इसके दूसरी साइड इसका प्रिंट बना लेंगे बिल्कुल इसी तरीके से। ये देखिए हो गया दूसरी साइड। तो इस तरीके से अगर डिज़ाइनर कोई नेक पीस बना हुआ है तो उसकी, उसी के ऊपर बिल्कुल आप जैसा अगर मान लो मैंने इसमें अलग डिज़ाइन दिया है और बिल्कुल आप वही डिज़ाइन चाहते हैं तो बिल्कुल वैसे ही शेप देते हुए आप बुकरम पे पेस्ट कर लें, प्रिंट बना लें और एकदम ईजीली हो जाएगा। तो देखिए मैंने एक इंच का निशान देते हुए एक और निशान लगा लिया और हाफ इंच से कम का गैप देते हुए इसको हम कट कर लेंगे ताकि वहाँ से हम इसको स्टिच कर सकें। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से हम इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये हो गया है फ्रंट पार्ट के लिए और ऐसा ही अब हमें बैक पार्ट के लिए निशान लगाना है, बिल्कुल सेम एज इट इज़. तो सबसे पहले मैं तीन इंच का निशान लगाऊँगी यहाँ से और जो इसकी जो लेंथ है, जो गहराई है, वो जितनी थी उतनी हम लेंगे पूरी। तो चार इंच के करीब है ये, तो हम पूरा ले ले रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से। और सेम एज इट इज़ ऐसे बुकरम पे रखते हुए इसको मैं फोल्ड कर लूँगी और इसको भी मैं ऐसे ही पेस्ट कर लूँगी।
तो हमने फ्रंट और बैक दोनों ही नेक की कटिंग देखिए इस तरीके से कर लिया है और अब हमें इसको स्टिच करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए ये है नेक का फ्रंट पार्ट। तो सबसे पहले हम इसमें मिड में निशान लगा लेते हैं इस तरीके से, और ऐसे ही इसको भी मैं बिल्कुल एम्ब्रॉयडरी को मिलाते हुए और ऐसे कट का निशान लगा लूँगी। और अब हमें सबसे पहले जो हमने नेक बुकरम पे बनाया हुआ है उसकी किनारी हमें हाफ इंच रखते हुए फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। उम्मीद है यहाँ तक आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैं इसमें क्या बताना चाह रही हूँ आपको। लॉन फ्रॉक या सिंपल फ्रॉक जो डिज़ाइनर होता है उसकी आप कटिंग और stitching कैसे कर सकते हैं या डिज़ाइनर नेक को आप कैसे कट कर सकते हैं, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब इसके मिड में मैं एक सिलाई चला लूँगी इस तरीके से, निशान से पहले पहले तक हमें सिलाई लगा लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने लगा लिया है। और बिल्कुल अब हमें जो हमने निशान लगाया हुआ है ये पिंक लाइन नेक के डिज़ाइन का, बिल्कुल उसी के ऊपर अब हमें इसको स्टिच कर लेना है। ये इस तरीके से हम जितनी फिनिशिंग के साथ इस पर सिलाई चलाएंगे उतना ही अच्छे से नेक डिज़ाइन बनकर तैयार होगा। तो ये हो गया है अब। और अब हमें इसमें हाफ इंच से भी कम का मार्जिन रखते हुए साइड से इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग कर लेने के बाद अब मैं देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे इस पर नॉचेस लगा दे रही हूँ। नॉचेस हम इसलिए लगाते हैं ताकि हम जब इसको पलटें तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ जो शेप आए और देखिए इसमें कोई खिंचाव ना आए, इसीलिए हम ये नॉचेस लगाते हैं। तो देखिए रेडी हो गया है ये नेक डिज़ाइन हमारा। बैक पार्ट इसका इस तरीके से दिख रहा है। और अब हमें बिल्कुल यहाँ से किनारे से देखिए यहाँ से पूरे में हमें stitching कर लेनी है ताकि इसकी फिनिशिंग और अच्छी लगे। तो देखिए मैं इस तरीके से इसको स्टिच कर लेती हूँ। तो इसे ही मैंने स्टिच कर लिया है, बिल्कुल रेडी हो गया है। ये आप stitching देख सकते हैं इसकी। और अब हमें इसके बैक पार्ट की भी बिल्कुल ऐसे ही stitching करके रेडी कर लेना है, सेम एज इट इज़। तो ये भी मैंने रेडी कर लिया जैसा कि आप देख सकते हैं। और अब हमें इसके सीधे वाले पार्ट जो है दोनों के एक साथ रख लेने हैं अंदर की साइड, और इस तरीके से मिलाते हुए बुकरम वाला पार्ट देखिए दोनों को इस तरीके से खोल लेना है और ऐसे मिलाते हुए हमें इसे स्टिच कर लेना है बिल्कुल इस तरीके से। ये हो गया है। और इसको भी अब हम इस तरीके से स्टिच कर लेंगे, देखिए खोल के ऐसे मिला लेंगे।
तो यहाँ पे इसके हमने शोल्डर्स को भी अटैच कर लिया है और जो इसका नेक डिज़ाइन है वो भी हमने स्टिच कर लिया है। तो अब हमें इसमें आर्मोल्स को अटैच करना है तो उस आर्मोल्स को भी हम अटैच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने नेक डिज़ाइन सबसे पहले इस तरीके से सिलने के बाद हमने फोल्ड कर लिया, इस पर तुरपाई हो जाएगी। तो ये हमारा रेडी हो गया है। और आर्मोल जो हमने कटिंग करी, देखिए फ्रंट पार्ट इसका डीप है और ये हमारे स्लीव्स तो ये वाला जो इसका फ्रंट पार्ट डीप कटिंग हो रखा है तो ये इसमें दोनों में सिलाई होगा। तो सबसे पहले इसकी हमें बॉटम को स्टिच कर लेना है इस तरीके से फोल्ड करते हुए। तो ये देख सकते हैं ये स्टिच हो गया है और ये मिड वाले पार्ट का हल्का हल्का मार्क आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं हमने फोल्ड करा हुआ था। तो बस वहीं से अब हमें निशान लगाना है यहाँ पर। तो मैं ढाई इंच पे निशान लगा रही हूँ यहाँ से टू पॉइंट फाइव पे इस तरीके से, और टू पॉइंट फाइव पे यहाँ से निशान लगाएंगे हम। तो बस अब हमने इस पे इसी पे स्टिच करना है। तो मैंने इलास्टिक से इस पर एक डिज़ाइन क्रिएट कर रही हूँ। तो इलास्टिक की जो मैंने लेंथ रखी हुई है फाइव इंच है, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से रख लेना है हमें और इसको थोड़ा सा स्टार्टिंग में पक्का कर लेना है पहले, ताकि बाद में खुले नहीं। देख सकते हैं आप इस तरीके से हमें इलास्टिक को खींचते रहना है और फैब्रिक को बिल्कुल नॉर्मल रखना है और इस तरीके से इसमें स्टिच कर लेंगे हम। ये हो गया हमारा और लास्ट में से मैंने पक्का कर लिया है। तो हमने ये एक साइड स्टिच कर लिया है, इस तरीके से डिज़ाइन आ गया है और ऐसे ही अब मैं यहाँ पर स्टिच करूँगी रखते हुए यहाँ पे। ये देखें, तो इसको भी मैंने पहले पक्का कर लिया और ऐसे ही इलास्टिक को खींचते हुए इसे भी हम स्टिच कर ले रहे हैं। तो ये हमारा जो स्लीव्स का डिज़ाइन हो चुका है रेडी। ये देख सकते हैं आप, चाहें तो बीच में भी इलास्टिक लगाना चाहें तो लगा सकते हैं ताकि और डिज़ाइन फ्रिल इसमें और ऐड हो जाए। तो ये मैंने दो इलास्टिक लगाया है और ये बनने पे काफ़ी अच्छा लग रहा था। इसका फाइनल लुक आप लास्ट में देख सकते हैं। तो अब मैं इसके स्लीव्स जॉइन कर लेती हूँ। नॉर्मली जैसे हम स्लीव्स जॉइन करते हैं बिल्कुल वैसे ही हम इसके दोनों स्लीव्स को अटैच कर लेंगे और ऐसे ही जो हमने स्लीव्स में डिज़ाइन डाले हैं दूसरे वाले स्लीव्स में भी हम डाल लेंगे।
तो अब मैं इसके नीचे वाले पार्ट को स्टिच कर लूँगी। तो हमने जो घेर के लिए जो फैब्रिक कट करा था, उसमें जो एम्ब्रॉयडर्ड पार्ट था, देखिए ये वाला जो कढ़ाई हो रखा है, इसको हमें आगे की साइड रखना है और इसके जो बॉटम में डेढ़ इंच फैब्रिक जो प्लेन वाला पार्ट है, इसको देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लूँगी। तो देख सकते हैं आप, इसको मैंने फोल्ड करते हुए स्टिच कर लिया है। तो ये फ्रंट पार्ट हमारा रेडी हो गया नीचे का बॉटम में। और यहाँ पर मैं एक कच्ची सिलाई लगाऊँगी रफ स्टिच, ताकि हम इसमें चुन्नटें डाल सकें और टॉप के बॉटम के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकें। तो इस तरीके से हमने इसको चुन्नटें डाल ली हैं। और ऐसे ही इसके बैक वाले पार्ट में देखिए मैंने इसका बॉटम, ये बैक वाले पार्ट का फैब्रिक है, इसके बॉटम को स्टिच कर दिया है। और इसमें भी मैं चुन्नटें डालने के लिए रफ स्टिच चला लूँगी, देखिए इस तरीके से। और फिर हम इसको एडजस्ट कर लेंगे अपने टॉप के बॉटम के अकॉर्डिंग। तो ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से मैंने इसमें फ्रिल्स बना लिए हैं और इसके बॉटम के अकॉर्डिंग ही बिल्कुल बराबर एडजस्ट कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट वाले पार्ट में अटैच होगा और इस तरीके से उल्टे वाले साइड से दोनों को फैब्रिक को पकड़ते हुए हम इसको स्टिच कर लेंगे और ऐसे ही इसके बैक वाले पार्ट में भी हम इसको स्टिच कर लेंगे। इसके फ्रंट और बैक में मैंने दोनों में ही ऐसे जो इसके फ्रिल वाला पार्ट था नीचे का, तो वो हमने अटैच कर लिया है। ये हमारे स्लीव्स बन चुके हैं ऑलरेडी, सारी चीज़ें हमने रेडी कर ली है और अब हमें इसमें फ़िटिंग का सिलाई लगाना है। तो देखिए यहाँ से मैं इसकी फ़िटिंग का सिलाई पूरे में लगा देती हूँ और उसके बाद मैं इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये हमारे फ्रॉक का फाइनल लुक तैयार हो चुका है। इसके स्लीव्स का डिज़ाइन हमने रेडी कर लिया है। अब इसके गले में बस हमें तुरपाई कर लेना है, बाकी सारी चीज़ें इसकी रेडी हो चुकी हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।